सीस कटे और धड़ लड़े राज इतियास बताता है खुद्दारी से जीना केवल राजस्तान सिखाता है या चेतक्सी स्वामी भक्ती राना सा स्वामी भक्त है घास पूस की रोटी खाके भी हमें लड़ने की सकती है अब मैं कविता प्रारंब करता हूँ 27 परवरी 1931 को चंदर सेकर आजाद सहीद हुए थे तब मार्च 1931 में राजगुरु सुकदेव और बगत्शी को पासी देने की सजा हो गई थे तब चंदर सेकर आजाद उनको बंचाने के लिए इदर उदर भाग दोड़ कर रहे थे तब उसके लिए दो लाई हुए अहले ए बादूरों की किसे सुना करो इनके किसे सुनने और सुनाने लाइक होती है क्या विस्वेकाई दर्चे देखा होगा उनन फ्रेट पारक के पत्तों निसे सा आजाद को गहर लिया फिरंगी कमबकतों नी पेरों के जुरुमट जी कदमों की आहट आई समझ गई सेखर के गद्दारों ने जात दिकाई मिटा दून फ्रेंग्यों को आजाद ने कसम खाई और अपने प्राणों से भी प्यारी वो पिस्तोर उठाई उनका दोस्तों ने छोड़ कर नहीं जाना चाता दा थब आजाद ने कहा तुम क्या सोचते हो की मरते मरते दम पोड़ दूना में यही साचते हो की इन फ्रेंग्यों को जिन्दा चोड़ दूना में अरे कायर कार्तुसों की क्या दसा विसाद चक्र को मोड़ दूना में मरते सब की स्वामिनी है आज उसका ये प्रम भी तोड़ दूना में मरत्यु सब के स्वामीनी है आज उसका प्रंभी तोड़ दूंगों में आजात के लिए एक संबोतन है जगदंबा का केहरी वो जगदंबा का केहरी और अलफेड पारक में ताड रहा था इंदर का एरावत भी इंकलाबी बासा में चिंगाड रहा था नील गगन में दिनकर भी अस्ता चल की और बढ़ रहा था भारत का अकिला सिंग सेकडो बेडियों से लड़ रहा था होसलो धांगों था जज़बा था भारबी कैसे माई लेता हिंदुस्तान मी इंदुस्तानी फून था, अरे कदम कदम तर हाथ लग रही थी गोरों को निरासा, दरी की दरी रह गई गोरों की अभिलासा, आजाद की पिस्तोल बोज रही थी, पद्रकाल सुमित्रा नंदर ने इंदर जीत को सारा सक्ती से वर पाकर जे दर्द का काल बने अरजुन भी, ज आजाद ने अंतिम गोली आजाद को चोका दिया, पिस्तोल की अंतिम गोली ने आजाद को चोका दिया, भारत का स्वामी मान सम्मान बली हो गया अदबुत वेबव से और घंटों तक दूर रहे फिरंगी आजाद के सव से, फिरंगी घंटों तक आप दूर रहे आजाद के झाल सुषी हुष्ट ए जे खाल सुषी हुष्ट